दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद है देश रोजाना के डिजिटल मीडिया मंच पर। चुनाव आ गया है हरियाणा के अंदर और चुनाव के अंदर जो सबसे महत्वपूर्ण हुआ करता है, क्योंकि चुनाव का प्रथम दौर है जिसके अंदर अब आने वाले दिनों में टिकटों की घोषणा होगी। तो यानी कि टिकट की टिकटिक ऐसी होती है जिसके सामने घड़ी की सुइयां भी धीमी पड़ जाती हैं। प्रत्याशियों के दिन है काटे नहीं कटते, रात है उनकी चैन से बीतती नहीं। और कुछ यही दौर चल रहा है, खासकर उन लोगों के लिए जो भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस की टिकट के इच्छावान हैं, जिनको भारतीय जनता पार्टी या कांग्रेस से टिकट लेना है। दोनों ही पार्टियों की, भाजपा की भी और कांग्रेस की भी, आजकल लगातार बैठकें चल रही हैं। कांग्रेस जहां अपनी स्क्रीनिंग कमेटी की बैठकें कर रही है, तो फिर भारतीय जनता पार्टी का महामंथन चल रहा है। कल भी हुआ और आज भी हो रहा है गुरुग्राम के अंदर। उस महामंथन के अंदर भारतीय जनता पार्टी के तमाम बड़े नेता हैं। प्रदेश के प्रभारी धर्मेंद्र प्रधान भी हैं, तो पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल भी हैं, मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी भी हैं, तो राव इंद्रजीत सिंह और कृष्ण पाल गुर्जर भी हैं। उस बैठक के अंदर विप्लव कुमार देव भी हैं और बाकी तमाम नेता हैं, चुनाव कार्य समिति के सदस्य भी हैं और रिकमेंड किए हुए नाम उसके अंदर एक के बाद एक चर्चा हो रही है, जिस पर आप राय शुमारी भी कह सकते हैं। और मान लीजिए तो कार्यकर्ताओं की नींदें गायब हैं, जिनको टिकट लेनी है उनका नींद गायब है कि आखिर होगा क्या। जैसे कहते हैं ना कि परीक्षा की घड़ी होती है और जब रिजल्ट नजदीक आना हो, क्योंकि चुनाव पांच साल की परीक्षा होता है, पांच साल तक जो नेता होते हैं वो परीक्षा दिया करते हैं और ये रिजल्ट का टाइम आता है। अब रिजल्ट का टाइम है, रिजल्ट के टाइम पर कौन से परीक्षार्थी को कितने नंबर मिलेंगे, कौन सा परीक्षार्थी मेरिट में आएगा, और कहीं ऐसा तो नहीं होगा कि जिस व्यक्ति ने परीक्षा दी ही नहीं होगी वो कहीं अव्वल श्रेणी में आ जाए। ये बहुत सारी बातें होती हैं और इन सबको लेकर के कैंडिडेट्स में चर्चा है। और हम भी आपसे लगातार बताया करते हैं तमाम विधानसभाओं को लेकर, और आज इसी बीच मैं आपके साथ मौजूद हूं hodal vidhansabha को लेकर। दक्षिण हरियाणा की सीट, या ये कहें कि हरियाणा का एक छोर जो उत्तर प्रदेश से हरियाणा को मिलाता है, वहां की सीट, ब्रज की सीट जहां पर श्री कृष्ण ने अपनी रासलीलाएं रचाई, उस सीट यानी कि hodal के लिए भारतीय जनता पार्टी के लिए जो कल कैंडिडेट्स की महामंथन हुआ कैंडिडेट्स के नामों पर, उस मंथन में आखिर मथा क्या गया, क्या निकला, कितने नाम गए, कितने नामों पर चर्चा हुई। आज हर व्यक्ति टेलीफोन घनघना रहे हैं, पूछ रहे हैं कि आपको पता हो तो मेरा नाम था क्या, अगर आपके कोई सोर्स हो पता चले कि मेरा नाम था क्या। तो ये तमाम यही बातें हैं। तो भारतीय जनता पार्टी के किन नेताओं का नाम था, किस नेता को टिकट मिल सकती है, इस सब को लेकर के चर्चा है। और मैं आपको बताने जा रहा हूं वो नाम जिन पर की मंथन के दौरान जिन नामों को रखा गया। आपको मैं अगर बताता चलूं तो इस चुनाव के लिए यानी कि दो हज़ार चौबीस के चुनाव के लिए टिकट मांगने वाले भारतीय जनता पार्टी के जो लोग हैं उनमें जो आजकल के विधायक और पूर्व मंत्री हैं वो भी हैं। उनके अंदर पूर्व विधायक के एक बेटे हैं, पूर्व विधायक के एक पुत्रवधू हैं, इन्हीं के अंदर एक ऐसी नेत्री भी हैं जो अभी तक भारतीय जनता पार्टी में है भी नहीं, उनका भी नाम है। और इस लिस्ट के अंदर और कई सारे नाम शुमार हैं। इवन पलवल के नेताओं के नाम भी हैं जो पलवल की छोटी सरकार के मुखिया हैं, पार्षद हैं, उनके नाम भी हैं। अगर मैं आपसे सिलसिलेवार बात करूं और बताता चलूं कि किन नामों पर चर्चा हुई और कौन से नाम गए, तो आपको पहले बता दूं कि लगभग सात से आठ नाम ऐसे हैं जिनके नाम रखे गए। पहले तो आपसे उन नामों को बता दूं जिनके नाम रखे गए और फिर आपको बताऊंगा कि कौन से नाम उसमें से फाइनलाइज दौर पर हुए। राजनीतिक सूत्र बता रहे हैं और इसके अलावा जो आप तमाम होडल में अगर चले जाएं, जो आपको तमाम होर्डिंग फ्लैक्स बोर्ड लगे दिख जाएंगे, तो उनसे देख के अंदाज लग जाता है कि कौन कैंडिडेट है। होडल से भारतीय जनता पार्टी की टिकट चाहने वालों में पहला नाम jagdish nayar का है, जो आजकल के वहां के विधायक हैं। चौधरी बंसीलाल की सरकार में वो वजीर रहे थे। उन्नीस सौ छियानवे से दो हज़ार की जो सरकार थी उसके मध्यास्थ के अंदर उनको मंत्री बनाया गया था। jagdish nayar बाद में हरियाणा विकास पार्टी को छोड़ करके इंडियन नेशनल लोकदल में आए थे और इंडियन नेशनल लोकदल में आकर के वो दो हज़ार का चुनाव हार गए थे। उसके बाद दो हज़ार पाँच का चुनाव हार गए थे। दो हज़ार नौ में विधायक बने थे jagdish nayar दूसरी बार। दो हज़ार चौदह का चुनाव हार गए थे और दो हज़ार उन्नीस जब आया, यानी कि उन्नीस सौ छियानवे में हबीबा कैंडिडेट हुए, दो हज़ार, दो हज़ार पाँच, दो हज़ार नौ और दो हज़ार चौदह में वो इंडियन नेशनल लोकदल के कैंडिडेट हुए। और जब दो हज़ार उन्नीस आया, जब इंडियन नेशनल लोकदल टूट करके दो हिस्सों में हो गई, जननायक जनता पार्टी के अंदर थे jagdish nayar. रोहतक के अंदर jagdish nayar जननायक जनता पार्टी की बैठक को संबोधित करके आए और फिर वापस मुड़कर कभी देखा नहीं जजपा की तरफ, शामिल हो गए भाजपा में। दो हज़ार उन्नीस के चुनाव में उनको टिकट मिला भारतीय जनता पार्टी से और विधायक बन गए। इस चुनाव में वो फिर दौड़ में है। अगर अगला नाम लूं तो अगले नाम के अंदर आ जाएगा, यहां पर पूर्व विधायक रहे हैं चौधरी रामरतन। उन्नीस सौ इक्यानवे में कांग्रेस के टिकट पर चौधरी रामरतन विधायक बने थे। उसके बाद में चौधरी रामरतन दो हज़ार चौदह के चुनाव में चुनाव लड़े थे भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर। इस चुनाव के यानी कि जो दो हज़ार उन्नीस का चुनाव हुआ उसमें रामरतन जी का नंबर लगा नहीं और अब ये दो हज़ार चौबीस के चुनाव के लिए चौधरी रामरतन के दो दो रतन हैं। चौधरी रामरतन के दो रतन चुनाव में टिकट की दौड़ में हैं, दोनों भारतीय जनता पार्टी से। एक तो उनके बेटे हैं हरेंद्र, बड़े बेटे हैं हरेंद्र रामरतन, वो टिकट मांग रहे हैं भारतीय जनता पार्टी का। चौधरी कृष्णपाल गुर्जर के खास सिपह सालार हैं हरेंद्र। और दूसरे जो टिकट मांग रहे हैं वो रामरतन के बेटे हैं कृष्ण कुमार एडवोकेट।
कृष्ण कुमार के धर्मपत्नी है ममता सरपंच, वो भी टिकट मांग रही हैं। और मैंने आपको कहा कि चौधरी राम रतन के दो रतन हैं ये। अब राम रतन जी कौन से रतन के साथ हैं, तो आप उसे यूं माने कि वो दोनों के साथ दिख जाते हैं। हरेंद्र की तरफ उनका ज़्यादा मन है। वैसे मैं आपको एक बात और बताता चलूं कि हरेंद्र राम रतन जो हैं वो आज से लगभग दो साल पलवल नगर परिषद का हुआ चुनाव के अंदर भी कैंडिडेट थे, नगर परिषद के चेयरमैन की टिकट की मांग थी, टिकट नहीं मिला था। उन्नीस के चुनाव में भी टिकट मांगा था उन्होंने, टिकट नहीं मिला था। तो ये दो रतन तो राम रतन जी के हो गए और एक jagdish nayar, तीन कैंडिडेट मैंने आपको बताए। चौथा नाम यहां पर है जो आजकल अभी भारतीय जनता पार्टी में नहीं है, लेकिन चर्चा बहुत है उनकी। भारतीय जनता पार्टी में वो रही थी, दो हज़ार उन्नीस के चुनाव से पहले शामिल हुई थी और बाद में उन्होंने bjp छोड़ी, आम आदमी पार्टी में चली गई। आम आदमी पार्टी से पलवल नगर परिषद का चेयरमैन का चुनाव लड़ा और बहुत अच्छी ठीक ठाक वोट ली, लगभग दस ग्यारह हज़ार के बीच में। और उसके बाद में उन्होंने आम आदमी पार्टी को भी तिलांजलि दे दी। आजकल वो hodal के अंदर जगह जगह अपनी कन्वेंसिंग कर रही हैं। पता नहीं झंडा डंडा कौन सा होगा, लेकिन चुनाव की तैयारी है। राजनीतिक सोर्स ये बता रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी के जो सर्वे हुए हैं उन सर्वे में भी उनका नाम है, इवन सर्वे में उनका नाम भेजा गया और ये भी बताया जा रहा है कि उनका नाम बड़ी प्राथमिकता से है। उनका नाम है नवीन रोहिला। नवीन रोहिला शिक्षाविद हैं। उन्होंने दो हज़ार उन्नीस के चुनाव से पहले पॉलिटेक्निक कॉलेज की वो प्रिंसिपल हुआ करती थी, उन्होंने नौकरी छोड़ी। उनके जो पति हैं नवीन रोहिला के, वो मिस्टर एम एल रोहिला, वो चीफ इंजीनियर रिटायर्ड हुए हैं बिजली बोर्ड से। चौथा नाम मैंने आपको बताया नवीन रोहिला का। अगर उनका नाम चलता है तो उनको पार्टी में शामिल कराया जाएगा, टिकट दे दिया जाएगा। वैसे मैं आपको एक बात और यहाँ जोड़ता चलूँ कि ये नई बात नहीं है कि भारतीय जनता पार्टी में जो लोग ना हो उनको ज्वाइन करवाया जाए और टिकट दिया जाए। भाजपा के एक बड़े नेता से पिछले सप्ताह ही मेरी मुलाकात हुई थी, तो वो उसमें बता भी रहे थे कि हमारे लिए प्रायोरिटी ये है कि जो आदमी चुनाव जीत सकता हो उसको पार्टी टिकट देने की प्राथमिकता लेती है, जिसकी चुनाव जीतने की श्योरिटी हो। और अगर मैं आपसे बात करता चलूं जो आपको बताया, तो अभी हाल ही का ताज़ा आपके पास उदाहरण मिल सकता है कि नवीन जिंदल जो कांग्रेस में थे उनको कांग्रेस से भारतीय जनता पार्टी में लाया गया और उनको लोकसभा का टिकट दिया गया, कुरुक्षेत्र से वो सांसद बने। खैर, अब अगर मैं अगले नाम आपसे जिक्र करूं तो फिर hodal से टिकट की इच्छा करने वालों में सुनील कुमार हैं। सुनील कुमार ठेकेदार हैं, भारतीय जनता पार्टी के जिला सचिव हैं आजकल, और वो भी टिकट की मांग कर रहे हैं। अगर अगला नाम कहूं तो फिर सुशील कुमार हैं, सरपंच, पेंगलतू गांव है। पेंगलतू गांव jagdish nayar का है। jagdish nayar जो वहां के विधायक है उनका गांव है पेंगलतू, और वो भी टिकट की मांग कर रहे हैं। अब ये लोग तो hodal के हैं। इसके अलावा hodal में टिकट की मांग करने वाले कुछ लोग पलवल जिले के भी हैं, पलवल विधानसभा के भी हैं। पलवल विधानसभा से जो लोग मांग कर रहे हैं उनमें प्रमुख नाम जोड़ दूं आपको मैं तो डॉक्टर यशपाल जो पलवल नगर परिषद के चेयरमैन हैं, वो hodal से विधानसभा की टिकट चाहते हैं, उन्होंने भी अप्लाई किया हुआ है।
काफ़ी सक्रिय भी हैं, मैं उनके Facebook पोस्ट देख रहा था कई। दूसरा नाम जो पलवल से दावेदार हैं और hodal में हैं जो, अच्छा आपको बताता चलूं, जो नाम मैं कह रहा हूं इन सबका hodal कनेक्शन भी है। जो दूसरा नाम मैं आपसे कह रहा हूं पलवल से, वो एस सी मोर्चा यानी कि अनुसूचित मोर्चा के जिले के अध्यक्ष हैं रिंकू, और उनकी धर्मपत्नी है कनकलता। कनकलता पलवल नगर परिषद की पार्षद हैं और वो भी hodal की टिकट की चाहवान में है, उनकी भी इच्छा है। नाम कुछ और भी हो सकता है हो, लेकिन जो प्रमुख नाम थे मैंने आपको बताए वो। अब आपको बताते चले कि किन नामों पर चर्चा हुई और कौन से नाम हो सकते हैं। तो जो राजनीतिक सूत्र बता रहे हैं वो बता रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी की जो बैठक चल रही है, महामंथन हो रहा है, उसके अंदर पहले नंबर पर जो नाम चला है वो jagdish nayar का है। jagdish nayar जो पूर्व मंत्री भी हैं, पूर्व और आजकल के विधायक भी हैं, jagdish nayar के नाम की चर्चा गंभीरता से है। राजनीतिक सोर्स बता रहे हैं जो दूसरा नाम है वो नवीन रोहिला का है। नवीन रोहिला के नाम भी की चर्चा भी गंभीरता से है। उससे एक तो महिला कोटा पूरा होता है, दूसरा भारतीय जनता पार्टी जिस सोच से है कि अगर jagdish nayar की एंटी इनकम्बेंसी है, कोई jagdish nayar का कोई विरोध है, तो फिर उसको नवीन रोहिला के जरिए साध लिया जाए। वहाँ पर नाम हरेंद्र का भी हो सकता है, क्योंकि हरेंद्र जो है वो कृष्णपाल गुर्जर के बहुत नज़दीक नज़दीकियों में शामिल हैं। इसके अलावा बाकी भी कई नाम हैं, लेकिन जो राजनीतिक जानकारी है वो ये है कि ये तीन नाम प्राथमिकता से हैं। अगर किसी जनप्रतिनिधि की तरफ बात जाती है तो शायद यशपाल का नाम भी चले, लेकिन आप प्रारंभिक मान करके चलें कि जो मैंने आपको पहले तीन नाम बताए, jagdish nayar नंबर एक, नंबर दो नवीन रोहिला और नंबर तीन हरेंद्र रामरतन, इन नामों पर गंभीरता से मंथन हुआ है। इसके अलावा अगर क्या पार्टी में कोई और सोच बन सकती है, क्या किसी और चेहरे को लाया जा सकता है, ये सब कुछ भविष्य के गर्भ में है। हालांकि भारतीय जनता पार्टी की पहली लिस्ट जो संभावनाएं जताई जा रही हैं वो अगले सप्ताह में आ सकती है, यानी कि चौबीस तारीख के बाद, कृष्ण जन्माष्टमी के बाद में जो ये सप्ताह चलेगा चौबीस से इकतीस वाला, इसके अंदर संभावनाएं हैं कि छब्बीस से इकतीस वाला, उसमें संभावना है कि अंतिम अगस्त के अंतिम सप्ताह में भाजपा अपनी पहली सूची जारी कर दे। हमने जो नाम बताए आप इनसे कितने सहमत हैं, कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें देश रोजाना।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें देश रोजाना के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें।